दोस्तों, minta rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ टी टाइम के खाने वाला एक टेस्टी और बहुत क्रिस्पी स्नैक, जो बच्चों और बड़ों को सभी को पसंद आएगा। जिसके बनाने के लिए हमने ली है उड़द की दाल। ये हमारे पास छिलके वाली उड़द की दाल थी, उसी को हमने धो करके उसका पूरा छिलका निकाल लिया है। अब उसे हम मिक्सी के जार में डाल करके उसका पेस्ट बना लेंगे। इसे आप शाम के समय जब भूख लगती है पाँच बजे, इसे आप ज़रूर बना कर रखिए और खाइए चाय के साथ। ये बहुत क्रिस्पी बनती है। ये उड़द दाल पपड़ी बना रहे हैं आज हम। अब हम थोड़ा सा पानी डाल करके इसका पेस्ट बना लेंगे, क्योंकि उड़द की दाल बहुत चिपकती है, इसलिए पानी डालने से अच्छे से पेस्ट बन जाता है, पीसने में दिक्कत नहीं पड़ती। जब हमारा पेस्ट बन जाएगा उसके बाद हम इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे। अब हम बनाना शुरू कर रहे हैं। बनाने के लिए हमने एक बड़ी थाली ली है और एक कटोरी हमने बेसन लिया है। जितनी हमने दाल ली थी उतना ही बेसन लिया है। अब हम उड़द की दाल का पेस्ट डाल लेंगे दो चम्मच, और इसमें हम नमक डाल लेंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे और एक चम्मच अजवाइन और एक चुटकी मीठा सोडा डाल लेंगे और एक चम्मच तेल डाल लेंगे और सबको एक साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें हमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। अगर हमारा आटा थोड़ा गीला हो जाएगा तो हम बेसन डाल लेंगे, अगर ज़्यादा टाइट हो जाएगा तो हम दाल डाल लेंगे। इससे हमें पानी डाल करके इसका आटा नहीं बनाना है। ये उड़द दाल पपड़ी है, बिल्कुल पापड़ की तरह बनती है, बहुत क्रिस्पी बनती है। अभी हमारा आटा जो बनाया है वो थोड़ा गीला है, इसलिए हम थोड़ा सा बेसन लगा करके इसका टाइट डो बना लेंगे। जब हमारा आटा गुथ जाएगा उसके बाद हम हाथ में तेल लगा लेंगे और थाली में और अच्छे से मसल लेंगे, क्योंकि बेसन और उड़द की दाल बहुत चिपकती है। बेसन का आटा बनाने में दिक्कत तो पड़ती है क्योंकि वो चिपकता बहुत है। अब हम हाथ में तेल लगा करके आटा को अच्छे से मसल लेंगे और इसकी छोटी-छोटी लोइयां काट करके रखते जाएंगे।
या फिर आप चाकू से काट लें। अब हम हाथ में और बेलन में और चकला में अच्छे से तेल लगा लेंगे, नहीं हमारी पूड़ियाँ चिपक जाएँगी। या फिर आप सूखा आटा लगा लें और इसकी हम अब पपड़ी बेल लेंगे। जितनी पतली हो सके आप इनकी पपड़ी बेलिए। ऐसी हम पूरी पूड़ियाँ बेल करके एक थाली में रखते जाएँगे। उसके बाद तेल गरम कर लेंगे। जब हमारा तेल गरम हो जाएगा उसके बाद हम अपनी जो पपड़ी बनाई है वो तल लेंगे। एक एक करके तलते जाएँगे। दोनों साइड अच्छे से पलट करके सेंक लेंगे, बिल्कुल गोल्डन। इन्हें आप एक हफ्ता तक स्टोर करके रख सकते हैं। बिल्कुल पापड़ की तरह बनेगी, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। अगर होली में आपके घर कोई आए तो इन्हें चाय के साथ आप ज़रूर खिलाइए। एक बार आप भी मेरे तरीके से ज़रूर बनाइए। ऐसे हम अपनी पूरी पूरियाँ तल करके रखते जाएँगे। जब हमारी पूड़ियाँ ठंडी हो जाएँगी उसके बाद हम इन्हें एक डिब्बा में भर करके रख देंगे। हमारी कितनी अच्छी पूड़ियाँ बन गई हैं। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए।